नमस्कार दोस्तों, मैं Manoj शुक्ला स्वागत करता हूं आप सभी का। बहुत प्यारी vacancy के बारे में आपको बताने जा रहा हूं। देखिए, भले कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस है, लेकिन आपने देख लिया होगा कितने सारे फॉर्म में ये सर्टिफिकेट काम आए हैं जिन्होंने पिछली बार इसे किया हुआ था। देखिए, कॉन्ट्रेक्चुअल बेस है, इससे परेशान ना हुआ करें। मैं ये कहता हूँ, अगर आपके पास अभी कुछ ना हो करने को तो आप ये कर लें। मैं अग्निवीर के योद्धाओं से भी बात करना चाहता हूँ इस मामले में कि भाई अगर आप अग्निवीर भरने जा रहे हो तो ये मत सोचो कि चार साल की वो जॉब है कि नहीं है, ठीक है। आप ये सोचो अगर अभी कुछ ना हो करने को तो वो करने में क्या बुराई है, उसको करते करते कुछ और कर लेना वो भी जायज़ है, सब जायज़ है भैया, बस करना है आपको, रुकना नहीं है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। इस चक्कर में मत रुक जाना कि मेरी कल को बहुत परमानेंट जॉब, अरे लगी क्या, इतने साल तो बीत गए ना, नहीं लगी ना अभी तक, तो भैया इसको भी मत छोड़ना, इसलिए करना जरूरी। C-DAC यानी कि centre for centre for development of advanced computing यानी कि C-DAC। C-DAC ने बहुत सारी वैकेंसीज ओपन की हुई हैं, आप इनको देख सकते हो, इनके बारे में आपको धीरे धीरे बताऊंगा, ठीक है। लेकिन ये अच्छे देख लो पहले, C-DAC की है ना, ऑनलाइन एप्लीकेशन है, कोई भी हार्ड कॉपी आपको नहीं भेजनी, इसका आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। थोड़ी चलिए मैं नीचे बता देता हूँ आपको क्या क्या चीज़ें यहाँ पर हैं। अच्छा, और हर पोस्ट के लिए आपको अलग से अप्लाई करना है, ठीक है। मैं अभी वेबसाइट भी दिखाऊंगा इनकी, ये मैंने प्रिंट निकाला, इनका पीडीएफ नहीं है, ये मैंने प्रिंट बना लिया है, ठीक है। देखिए जॉब डिटेल्स कुछ इस तरह से भी है कि जैसे मान लीजिए Centre HEAD की एक की जरूरत है इनको, पोस्ट की आप देख रहे हैं संख्या एक है, सीनियर Project Engineer है ये, है ना। लेवल कौन सा लगेगा इनको, सीनियर Project Engineer, और नाम इनका Centre HEAD of CEIT, ठीक है। दिल्ली में लोकेशन होगी इसकी, सोलोमन आइलैंड के ऊपर, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करके आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं और इसमें देख सकते हैं डिटेल कौन क्या है दुनियादारी। ऐसी मैं पहले पोस्ट कर रहा हूँ आपको जानकारी, तो फील्ड एप्लीकेशन इंजीनियर की बात करें ये तो बेंगलुरु, चेन्नई, दिल्ली, हैदराबाद, कोलकाता, मोहाली, मुंबई और यहाँ यहाँ खाली टोटल पांच पोस्ट है, अपॉर्चुनिटी नहीं जाने देंगे आप, ठीक है। अगला है भैया product service and outreach officer, इसके लिए भी यहाँ यहाँ इतनी जगह खाली है, यहाँ जाके अप्लाई करना, एक पोस्ट है। Project Associate की भैया टोटल 40 पोस्ट है, इतनी जगह पर खाली है और यहाँ जाके अप्लाई कर सकते हैं। Project Engineer की 200 पोस्ट है, सबसे ज़्यादा है यहाँ पर, है ना। यहाँ यहाँ पर आपको खाली है, आप यहाँ पर जाके अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एक एक के बारे में बता दूंगा मैं आपको, इसको ओपन करके, अभी चिंता मत करिए, सुनिए ध्यान से। प्रोजेक्ट मैनेजर या प्रोग्राम मैनेजर या प्रोग्राम डिलीवरी मैनेजर या नॉलेज पार्टनर, 25 पोस्ट और यहाँ यहाँ अप्लाई। यहाँ एक पोस्ट है आपकी प्रोजेक्ट ऑफिसर की, जो कि business development and project management में आएगा। सिलचर गुवाहाटी में इसकी पोस्ट खाली है। सिलचर गुवाहाटी में एक पोस्ट और खाली, कौन सी, प्रोजेक्ट ऑफिसर की, जो कि फाइनेंस एंड अकाउंट डिपार्टमेंट का होगा, ठीक है। एक ही पोस्ट खाली है पुणे में, ये है प्रोजेक्ट ऑफिसर की, फाइनेंस से रिलेटेड, और यहाँ जाके अप्लाई करिए। एक पोस्ट है आपकी प्रोजेक्ट ऑफिसर एचआरडी, ये पुणे में है और पुणे में ही तीन पोस्ट है आपके प्रोजेक्ट स्टाफ सपोर्ट स्टाफ की, ठीक है। समझ गए ना आप मेरी बात, है ना, अच्छे ध्यान दोगे भैया। एक है हमारे पास प्रोजेक्ट सपोर्ट स्टाफ, ये एक पोस्ट खाली है आपकी कॉर्पोरेट ऑफिस एट पुणे, और यहाँ जाके आपको अप्लाई करना है। सीनियर Project Engineer या प्रोजेक्ट लीड, मॉड्यूल लीड, है ना, टोटल 80 पोस्ट हैं, इतनी इतनी जगह पर यहाँ जाके अप्लाई करना है, ठीक है। फिर नीचे जाएंगे आप थोड़ा सा तो टेक्निकल एडवाइजर मिलेगा आपको, इक्विवेलेंट टू किसके, प्रोजेक्ट मैनेजर के बराबर, तीन पोस्ट है यहाँ पर आप देख सकते हो। Delhi, Jordan, Tunisia, Papua New Guinea, मतलब देख रहे हो आउट ऑफ इंडिया भी भेजा जा रहा है आपको।
ठीक है। फिर यहाँ देखिए वियतनाम, कंबोडिया, अलग अलग भैया कंट्री तक पहुँचना है आपको। तो ये ट्रेनर है, यानी equivalent to lead of project engineer. तो मेरे ख्याल से आपको इतना समझ में आया होगा। चलिए अब मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ, है ना, यहाँ पर एक सेकंड ये हट जाए थोड़ा सा। देखिए पेपर वेपर नहीं है, पहले बताता हूँ, सीधा Interview है। Interview होगा, Interview के लिए समझिएगा थोड़ा सा, आपका एक पीआई होने वाला Interview होगा, पर्सनल Interview होगा। इसकी डेट और इसके जो एडमिट कार्ड है, है ना, इसका जो एडमिट कार्ड है ये आपको ये ईमेल करने वाले हैं। तो जब आप ऑनलाइन एप्लीकेशन भरेंगे, है ना, जब आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल कर रहे होंगे तो अपने ईमेल को बहुत अच्छे देना, कोई एक्टिव ईमेल ही वहाँ पर रजिस्टर कराना और कुछ मत करवा देना। समझ गए मेरी बात? चलिए बहुत बढ़िया, है ना। और देख लेते हैं, ठीक है, तो आप समझ गए मेरी बात। देखिए हल्का मत लीजिएगा, कैसे भी करके आपको इसमें पहुंच जाना, ठीक है। Qualification के बारे में तो भैया आपको अंदर जाके ही देखने को मिलता है, ठीक है। और कुछ एक्सपीरियंस कहीं कहीं पे मांगा गया तो उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। एज लिमिट वगैरह सब कुछ देखिए जो छूट रहती है वैसी की वैसी है, है ना। और किसी को अगर डाउट हो जाए तो उसको चुपचाप भर दे, मेरा तो ये हमेशा से कहना होता है, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि अगर कहीं पे भी दिक्कत होगी तो फॉर्म आगे बढ़ेगा ही नहीं, आप चाहे जितनी भी कोशिश कर लें। सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पर लिखा हुआ है कि भैया पहले तो आप एलिजिबल होने चाहिए, आप अच्छे से देख करके आएंगे, आपकी मिनिमम रिक्वायरमेंट और जो Qualification जो एक्सपीरियंस मांगा गया है उसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। जो <clears throat> इनिशियल स्क्रीनिंग है वो आपके एकेडमिक रिकॉर्ड्स और पैरामीटर्स को देख करके ही होगी, है ना। ऑनलाइन एप्लीकेशन में आपने भी भरा होगा उसके हिसाब से होगा आपका, ठीक है। और उसके बाद आपको सीधे बुला लिया जाएगा किसके लिए, आपके पीआई के लिए, है ना, पर्सनल Interview के लिए। वो मेल करके भेजेंगे आपको, इसको ध्यान रखना है। <clears throat> ये देखो, call to participate in interview selection process, है ना, रीजनेबल लिमिट। वो तो कहने इनकी बातें कि भाई जैसे मान लीजिए ज़्यादा भीड़ आती है तो उस हिसाब से ये खुद ही तय कर लेंगे क्या कैसा रहेगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात, कोई Application Fee नहीं है दोस्तों, टोटली फ्री है, टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, सबके लिए है भैया, जाके भरिए। अब आपको क्या चाहिए किसी से? अब तक तो लोग इसीलिए परेशान होते थे कि ये है वो है, दुनियादारी बहुत सारी बातें होती थी। जैसे कि मैंने आपको कहा भैया थ्रू ईमेल आपको ये भेज देंगे क्या आपका Interview कॉल लेटर, तो इसलिए बहुत अच्छे से भैया संभाल के रखना, कोई मिसयूज़ नहीं करना है कॉल लेटर का। <clears throat> अगर आप मल्टीपल पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो अलग अलग आपको अप्लाई करना। देखिए सारा फ्री है तो कितना ही बार भर दो, कोई दिक्कत नहीं है। समझ गए आप मेरी बात, है ना। और कैसे अप्लाई करना है वो देखिए यहाँ पर <clears throat> आपको C-DAC की साइट पर ही जाना है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, तो आप चले ही जाएंगे, ठीक है। वैलिड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर के साथ जाइएगा, वहाँ पे अप्लाई बटन पे क्लिक करिए। अरे अप्लाई मतलब यही है ना भैया, ये जो लिखा हुआ है ये देखिए लिंक सबकी है, सबकी अलग अलग पोस्ट, ठीक है। चलिए अब एक काम करता हूँ, मैं आपको थोड़ा सा दिखाई देता हूँ यहाँ पर ये कहाँ पर है। देखिए ये इनकी हम आ गए ओरिजिनल साइट पर, ठीक है, ये इनकी ओरिजिनल साइट है भैया। <clears throat> क्लियर हो रही बात इतनी? अब ध्यान सुनना, ये पीडीएफ अभी आप देख ही रहे थे। अब जैसे मान लीजिए किसी को अप्लाई करना है, हम कौन सा ले लें सबसे अच्छा लेते हैं Project Engineer, जिसकी पोस्ट सबसे ज़्यादा है। जैसे मान लीजिए ये वाला है, ये इसके लिए आपको अप्लाई करना है। दिख रहा है Project Engineer, मैं कर्सर घुमा रहा हूँ, दो सौ पोस्ट है। अब मैं क्या करूँगा, इसमें जाकर के यहाँ पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। ये देखिए ये आपके पास आ गया, पोस्चर ओपन आ गया यहाँ पर, ठीक है ना। इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं और यहाँ पर ऐसे कर देता हूँ। अब देखना ध्यान से, ठीक है, क्या क्या पोजीशन डिटेल लिखा है, देखो यहाँ पे लिखा है Project Engineer, Project Engineer हो गया, यहाँ पर लिखा है 200 पोस्ट है, और कहाँ कहाँ पे देखो एज दिख रही है आपको 35 साल, क्या दिख रही है आपको 35 साल। एजुकेशन Qualification देखोगे तो बी बी टेक मांगा गया है, है ना, 60% के साथ होना चाहिए, या और लिखा है, और मैं अगर बी बी टेक है तो और पढ़ने की जरूरत नहीं है, अगर आपके पास एम ई एम टेक है तो भी भर सकते हो, पी एच डी है तो भी भर सकते हो, पोस्ट ग्रेजुएट आपने किया है साइंस कंप्यूटर एप्लीकेशन है तो भी आप भर सकते हैं इसको। क्या बात समझ में आ गई, है ना। अब यहाँ देखिए post qualification relevant experience 0 से 3 ईयर ऑफ रेलेवेंट एक्सपीरियंस, इसका मतलब समझते हैं आप, जीरो लिखने का मतलब क्या, एक्सपीरियंस नहीं है तो भी चल जाएगा, सबसे बढ़िया है। जिसके पास एक्सपीरियंस नहीं है घर में बैठा भर दे, Project Engineer भर दे भाई। स्किल टेस्ट जो है, candidate should possess relevant skills set in any of the following domain areas. ये कहने का मतलब ये देखिए कंप्यूटर, ये इसका है ना, तो देखिए आपके पास कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग का या आईटी का, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी देख रहे हो आप, कंप्यूटर से जुड़ी machine learning, quantum technology, information science and engineering, mathematics and computing, cyber security, cyber forensic, system security, network security, software system, embedded system, VLSI, signal processing, micro electronic, power electronic, ocean science, remote science, इनमें से कुछ भी dynamic graphic, geo geo physics, bio informatics, technology, design, civil, ये देख जरा मैकेनिकल तक लिखा है, मैकेनिकल से, मैकेनिकल से तो भी भर सकते हो, physics, applied physics, marketing, web designing, क्या किया है सब है यहाँ पर लिखा हुआ। आप देखो एक बार ध्यान से, पीसीबी डिजाइन है ना, एक एक चीज़ यहाँ पे बोली गई है, इनमें से आपको जो आता है वो बढ़िया है भैया, ठीक है। और ये जॉब प्रोफाइल है, सैलरी आप नीचे देखो जरा साढ़े चार लाख के आसपास आपकी जो सैलरी बनेगी, है ना। और यहाँ जाकर के आप ये, ये अप्लाई पे क्लिक किया, अब देखिए क्या आया यहाँ पर, आप देख सकते हो यहाँ पर आपको मेल आईडी अपनी डालनी पड़ेगी, अपना मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पे गेट ओटीपी पे सिलेक्ट कर देना है, तो आपको गेट ओटीपी मिल जाएगा। क्या आपको समझ में आया? ठीक है, एक और मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। चलिए पहले तो यहाँ से हम बैक हो लें, ठीक है। <clears throat> अब चलिए एक और देखते हैं अपन, जैसे मान लीजिए इसके बाद ज़्यादा पोस्ट किसमें 80 है ना, सीनियर प्रोजेक्ट ये वाला मैं बात कर रहा हूँ 80 वाला, जैसे इसमें गए, ठीक। अब यहाँ पर आ गया, अब ये देखिए जरा इसको अब अपन फिर से है ना डिटेल में पढ़ लेते हैं जरा। देखिए तो पोस्ट का नाम क्या, सीनियर Project Engineer या प्रोजेक्ट लीड मॉड्यूल, 80 पोस्ट टोटल थी। देखो इसकी एज लिमिट कितनी, 40, Project Engineer कितनी थी, 35 थी। बी बी टेक मांगा, देखो कुछ भी नहीं बताया किससे स्ट्रीम से, किसी भी स्ट्रीम से चल जाएगा, ऐसी कुछ भी और और करके लिखा है बिल्कुल, लेकिन यहाँ एक्सपीरियंस है 3 से 7, मतलब मिनिमम तीस साल, 3 साल का तो एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। और भैया ये स्किल है यहाँ पर लिखी हुई, और देखो यही स्किल वहीं पे भी लिखी थी, स्किल हर जगह सेम लिखी, क्योंकि C-DAC है भाई, C-DAC है, है ना, C-DAC कंप्यूटर से तो है ही है ना, ये सेंटर फॉर कंप्यूटर। और ये साढ़े वो 4 लाख का था, साढ़े चार लाख का, ये देख रहे हो आप, सॉलिड तनख्वाह है, ठीक है ना। तो वही तरीका वही है, बैक चलते हैं, ठीक है, और कोई दूसरा देखते हैं यहाँ पर ज़रा, एक सेकंड इसको छोटा कर लूँ मैं, ठीक है। और क्या दिखा दूँ मैं, 80 पोस्ट की तो आपको दिखा दिया था, ए के ट्वेंटी फाइव पोस्ट की आपको दिखाता हूँ, और 40 की भी है, Project Associate आपको दिखाता हूँ एक बार, ठीक है, ये रहा, ठीक है। यहाँ पर देखोगे आप, सबसे इंपॉर्टेंट आपकी नज़र किस पे जानी चाहती है कि आपको देखो यहाँ पे एक्सपीरियंस नील मांगा गया है और सारी चीज़ें वही की वही हैं, कोई भी इंजीनियर अप्लाई कर सकता है, ये मैं बता दूँ। ब्रांच इररिस्पेक्टिव 40 पोस्ट है, 30 साल मैक्सिमम एज जो है होगी। हाँ, एस सी एस टी को छूट मिलेगी जो मिलती है, एस सी एस टी को 5 साल की छूट मिलती है, ओबीसी को 3 साल की मिलती है, और अपने क्या नाम है इनका, पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी इनको भैया अलग अलग तरीके से मिलती है है ना? दस साल जनरल के लिए, तेरह साल ओबीसी के लिए और पंद्रह साल एस सी के लिए। ये पर्सन विद बेंचमार्क दिव्यांगजनों के लिए, जो दिव्यांग नहीं उनके लिए अलग कैटेगरी है। क्या समझ गए? देखो जरा, बिना ही उसके है है ना? हाँ पैकेज यहाँ पे कम है थ्री पॉइंट सिक्स में बात है एक्सपीरियंस जहाँ नहीं होगा, वहाँ तो ये का होगा ही होगा, ठीक है? कोई दिक्कत नहीं है, आपको उससे मतलब नहीं है, आपको तो भाई मतलब है कि हमें मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। और दिखाता हूँ मैं आपको, चलिए, ठीक है? और अच्छा सबसे इंपॉर्टेंट बात जिसको मुझे भूलना नहीं है, Interview डेट अभी बताई नहीं कि बताई जाएगी। ये जो फॉर्म है आपका, है ना, आपको कहा गया है एक जून से बीस जून। भैया मैं जब ये वीडियो बना रहा हूँ तो आज तेरह जून है, सात दिन और बचे हैं, उसको भूल मत जाइएगा, फॉर्म को किसी भी हालत में भर दीजिएगा, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर आप देखोगे कि आपसे कुछ बात कही गई है, उसको आपको ध्यान से सुनना है, ठीक है। मैं थोड़ा सा इसको ऐसे कर देता हूँ, यहाँ देखना था क्या बोल रहा है ये। जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपके पास जो फोटोग्राफ है उसको स्कैन करके आपको रखना है और 400 केबी से उसकी जो आ, क्या कहना चाहिए लिमिट है उसको ऊपर मत करना, है ना। और जितना भी upload their candidate should upload their resume, आप रिज्यूम भी अपलोड करने वाले हैं, इसका ध्यान रखना। ऑनलाइन में 500 केबी तक का वो होना चाहिए। आपको कोई भी हार्ड कॉपी वहाँ पे नहीं भेजना है, कोई भी हेरा फेरी नहीं करनी, कोई भी गलत बात अपने रिज्यूमे में नहीं लिखनी है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अप्लाई बटन पे क्लिक कर, एक जून से बीस जून तक इसका वो है। अच्छा, कोई भी दिक्कत हो जाए तो भैया क्या आपको यहाँ पर नंबर दिख रहा है, ये नंबर दिख रहा है, ये देखिए, ये ये फ़ोन दिख रहा है टू जीरो डबल फाइव और ये टू जीरो, ये सब, इन पर आपको अप्लाई करना अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो। क्लियर होगी मेरी बात, है ना। एक जून से बीस जून, ठीक है। आप चाहो तो और एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे से, है ना। कौन सा दिखा दूँ मैं, चालीस वाला मैंने दिखाया था ना अभी आपको, है ना, पच्चीस वाला दिखा देता। चलिए चलिए प्रोजेक्ट मैनेजर और ये वाला अगर किसी को भरना है ये देख लेते हैं, है ना। हमें देखना है एक्सपीरियंस, यहाँ देखो नौ से पंद्रह साल लिखा है, देखा, ये देखो नौ से पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है, ठीक है। तो अब ये तो सबके पास तो होगा नहीं, ठीक है ना, ये सबके पास नहीं होना है, मुमकिन नहीं है ये, ठीक है। तो आपको चेक करना है कि आप किसके लिए, भाई किसमें एक्सपीरियंस नहीं मांगा उसको चेक करो, दो दो मिनट में क्लिक करो। मैं ये लिंक आपको दे रहा हूँ C-DAC की, है ना। बाकी आपको लिंक देखना हो तो आप यहाँ पर भी ये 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 लिखा हुआ है ना, ये लिखा हुआ है careers dot C DAC dot in, ठीक है। इसको लेकर के रखो आप तो करो उस काम को, ठीक है। चलो जो भी दिक्कत होगी दोस्तों तो आप फिर आप, मैं यहाँ पे मौजूद ही हूँ, है ना। एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ज़रूर जाके भरिए। बहुत जगह पर एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, आप इसको खोल खोल के देख सकते हो। मैंने यही पन्ना आपके सामने खुलेगा, मैं जो लिंक दे रहा हूँ उसको डिस्क्रिप्शन में जाना है, डिस्क्रिप्शन में जाकर के देख लेना है, ठीक है। चलिए जब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों, अपना ख्याल रखिए और मेहनत करते रहिए, दिन अच्छे आएंगे, अच्छा होगा, अच्छा होता ही, ठीक है। चलिए मिलते हैं जब तक के लिए अगले उसमें।